जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। इस वक्त की सबसे बड़ी GOOD NEWS है कि SSC ने अभी अभी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है नोटिफिकेशन जारी किया है दोस्तों। जी हाँ, बिल्कुल अभी अभी बिल्कुल जारी किया गया है SSC GD का दोस्तों। लगभग चौबीस हज़ार वैकेंसी आपकी जारी हो चुकी हैं और आपकी जो है ऑनलाइन सबमिशन भी जो है आपकी सत्ताईस दस से स्टार्ट हो गई है, यानी कि आज से स्टार्ट हो चुकी हैं दोस्तों। लास्ट डेट जो आपकी रहेगी वो आपकी जो लास्ट डेट ऑफ मार्किंग की रहेगी ऑनलाइन फ़ी पेमेंट की आपकी एक बारह दो हज़ार बाईस और आपका एग्ज़ाम भी दो हज़ार तेईस जनवरी में हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों वैकेंसी की बात करें तो लगभग आपके देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लगभग चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर वैकेंसीज ऑल फोर्सेस में निकली हैं। इस बार जो है देखने वाली बात यह है कि cisf में बहुत कम वैकेंसी निकली है, ओनली हंड्रेड, और आपकी nia में अब की बार कोई वैकेंसी नहीं है। बात करेंगे दोस्तों पहली बार आपकी बार जो है ncb यानी कि आपका नारकोटिक कंट्रोल बोर्ड में पहली बार वैकेंसी निकली है और बहुत ही अच्छी पोस्ट है जिसमें कि 164 टोटल पोस्ट है। टोटल पोस्ट की बात करें तो दोस्तों चौबीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर है और आप जो है ये आपका S C dot N I C dot in पर जाकर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप इसको नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही अगर आप चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे भी आपको इस नोटिस को आप जो है ओपन कर सकते हैं और इसके जितने भी रिगार्डिंग डिटेल्स हैं पढ़ सकते हैं। आगे बात करेंगे दोस्तों, इस बार सबसे बड़ी बात क्या है दोस्तों, इस बार आपका पैटर्न चेंज हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी बात यही है कि इस बार जो है पैटर्न चेंज हुआ है, साथ ही एज रिलैक्सेशन भी मिला है कि जो कोरोना के टाइम में कुछ चीज़ें देखी गई थी कि सभी बच्चे एज रिलैक्सेशन की डिमांड कर रहे थे, उस चीज़ को ध्यान में रखते एज रिलैक्सेशन भी किया गया है। साथ ही दोस्तों अब हर बार आपका हंड्रेड क्वेश्चन आते थे, इस बार आपका जो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन है लगभग आपके सिक्सटी आएँगे, सॉरी एट्टी आएँगे, हर उसमें बीस बीस क्वेश्चन का कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपका इलेवन पॉइंट वन में यह दिया हुआ स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन में देखिए हर सब्जेक्ट में बीस बीस क्वेश्चन आएंगे और टोटल जो चालीस चालीस मार्क्स के क्वेश्चन होने वाले हैं। जी हाँ, समय आपका एक घंटा रहेगा और हर एक गलत क्वेश्चन के लिए देखिए यहाँ पे देखिए कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन होगा जिसमें कि अस्सी क्वेश्चन होंगे, हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। ठीक है जी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि there will there will be negative marking of zero point fifty marks for each wrong answer. जी हाँ, जीरो पॉइंट फिफ्टी मतलब यानी कि आपका अगर दो क्वेश्चन गलत है तो एक क्वेश्चन आपका राइट वाला भी गलत हो जाएगा। ठीक है जी, ये बहुत हर बार जो जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव रहता था दोस्तों, ठीक है, अब की बार जो है जीरो पॉइंट फिफ्टी कर दिया, तो ये आपके लिए जो है कंडीशन बहुत बड़ी लगा दी है।
और डिटेल्स में बात करेंगे दोस्तों, आपका सिलेबस जो है वही रहेगा, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न जो चेंज कर दिया। फिजिकल आपका वही रहेगा जो पहले था। पाँच किलोमीटर की रनिंग मेल्स के लिए चौबीस मिनट में, फीमेल के लिए डेढ़ किलोमीटर वन पॉइंट सिक्स साढ़े आठ मिनट में। ठीक है दोस्तों, ये आपका जो है लद्दाख लेह लद्दाख रीजन के लिए और ये उसके लिए है जो नॉर्मल कैंडिडेट्स हैं। हाइट वगैरह मेजरमेंट दोस्तों पूरी डिटेल्स इस नोटिस में दी हुई है। आप चाहें तो ये नोटिफिकेशन आपको जो है हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हो, वहाँ पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे से रीड कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं। इसके अलावा हम पूरी डिटेल्स में आगे कई सारी वीडियोज़ लेकर आएंगे और साथ ही दोस्तों आपके लिए जो है हम ऐप भी लॉन्च करने वाले हैं। इस रिगार्डिंग जो आपका सिलेबस है उसी सिलेबस को मद्देनज़र मद्देनज़र रखते हुए जो आपके लिए ऐप भी तैयार लगभग हो चुकी है और सबसे कम रेट पे पूरे यूट्यूब पर आपको पूरी कोशिश करेंगे कि आपको कम पैसों में सबसे ज़्यादा जो आपको फैसिलिटीज़ दी जा सके। तो दोस्तों यहाँ पे भी आपको दिक्कत दिया गया, देखिए एनसीसी के सर्टिफिकेट जो होगा बी और सी के लिए अब की बार भी, भी पाँच परसेंट और तीन परसेंट जो है टोटल मार्क्स का रखा जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ए सर्टिफिकेट के लिए जो है दो दो परसेंट मार्क्स का रिजर्वेशन दिया जाएगा। और बात करें दोस्तों प्रायोरिटी जो है किस तरह से कौन से एग्ज़ाम इस किस फोर्स के लिए देनी है, तो यहाँ पे देखिए bsf के लिए, cisf के लिए B, crpf C, SSB D, ncb के लिए जी। तो जैसे भी आप उच, आपको जो इस फोर्स को प्रायोरिटी देनी है आप उसको फॉर्म भरते वक्त जो है इस तरह से लिख सकते हैं। तो वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी दोस्तों को मालूम चल सके। और देखिए यहाँ पे एक चीज़ दिया हुआ कि जो मार्क्स ए आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, मार्क्स पार्ट बी में कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। और ये किस बेस पे जो आपका प्रायोरिटी दी जाएगी आपकी वो सब चीज़ इसमें डिटेल्स दी हुई है। देखिए एज रिलैक्सेशन का दिया हुआ है कि यहाँ पे किसको किस तरह से एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है जी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि सबको मालूम चल सके कि नोटिफिकेशन SSC GD का जारी हो चुका है और आप जो है ऑनलाइन इसका सबमिशन भी शुरू कर सकते हैं। हम अगली वीडियो में आपके लेकर आएंगे, आप मोबाइल से भी इसका फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं और किस तरह से फिल करेंगे पूरी डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे। फ़ोटो से लेकर सिग्नेचर से लेकर आपको सारी डिटेल्स बताई जाएंगी। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो को जो है आप जो है कंटिन्यू रखते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।